इंदरी विधानसवा शेत्र से जीत का पर्चम लहराने वाले नव निर्वाचित विधायक रामकुमार कश्चप का भव्वे स्वागत हुआ दरसल इंदरी के दिवाल पैलेस में आज भाजपा कार्रे करताओ द्वारा एक सभा का आयोजन किया गया कार्रे करम में रामकुमार कश्चप के पहुँचने पर पार्टी की कार्रे करताओ और इंदरी की जनता ने धोल नगाडों, फूल मालाओ और गोलदस्तों के साथ उनका जोरदार स्वागत गया इस दोरान रामकुमार कश्चप ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा इंदरी हलके की जनता ने मुझ पर इतना विश्वास करकि भारी मतों से जिता कर वधान सभा में भीजा है ये जीत मेरी नहीं, पूरे इंदरी हलके की जीत है साथ ही उन्होंने कहा कि कार्रे करताओ और जनता को पूरा मान सम्मान दिया जाएगा करता हुआ और इंदरी की वासियों का सभी जन्यवाद करता हूँ, मेरे प्रियास रहेगा इनको मानसबान मिले और इनके जितनी भी समस्य हैं काम हैं तोप रोटी देकर के इनके काम कराने काम के जाए समस्यों को दूर किया जाए ऐसा मिरा प्रियास दियेगा इनको दुबारा से गहे सिर्का में बनाए जाएगा और उनकी नेतरothy में बदादे के इंद्र विदानसभा चुनाव में रामकुमार कश्यप ने कुल 54,221 वोट लेते हुए निर्दल्य उमीदवार राकेश कंबोज को 7,431 वोट से हरा दिया BJP के प्रत्याशी रामकुमार कश्यप और निर्दल्य उमीदवार राकेश कंबोज की बीच विधायक को लेकर दिन भर कांटे के टककर रही दोपहर बाद लीड अधिक होने के बाद विजेता विधायक मतगरना केंदर पर पहुँचे छटे राउंड नहेंडा गाउं की मशीन खराब होने से गिंती देर शाम तक हुई जिसके बाद पोस्टर बेल्ट का परिणाम घोशित हुआ इंदरी से मेन पाल का शब पंजाब केसरी टीवी